जिस मनुवाद की आप बात कर रहे हैं, सुन लीजिए एक मिनट, जब वेनसांग इंडिया आया था उसका झोला गिर गया था, 6 महीने
सरकार की सहनशीलता होती है कि वो बोलता नहीं है बीच में। और
अरे आज का है, आरबीआई के अधिकारों का हनन कर रहे हैं आप
तक किसी ने उठाया नहीं था।
okay
मनुवाद में घोटाला नहीं
अपने गलत नीतियों से, अपने फायदे
okay okay
होता था,
के लिए।
okay.
ये आपके बनाए हुए नियम और कानून में घोटाला हो रहा है।
आरबीआई के गवर्नर स्वतंत्र रूप से अपना काम नहीं कर पा रहे।
AK Mishra ji, आर्थिकी को नुकसान पहुंचता है और आर्थिक तौर पर जब एक परिवार, एक घर, एक बाप कह लीजिए, एक मुखिया कह लीजिए, वो कमजोर होता है, ऐसी लूट का शिकार होता है, तो उस समय सवाल होना जरूरी हो जाता है कि ऐसे लुटेरे हम सबके बीच में हैं, शहर में हैं, विज्ञापन के जरिए, फोन के जरिए, लेकिन जांच एजेंसियां तमाम जो बैठाई गई हैं, जो वॉच डॉग की भूमिका में है, वो लगता है गहरी नींद में है।
देखिए, अगर आर्थिक घोटालों का या ये जो घोटालेबाजी होती है किसी भी तरीके से कस्टमर को मिस इन्फॉर्म करके उनके पैसे को इन्वेस्ट करवाना, लेना और रिटर्न न देना, इसका इतिहास लगभग 300 BC से पहले से शुरू होता है, ये आज का नहीं है।
जी।
सवाल यह है कि आप आज़ादी के बाद से ही देखिए तो घोटाले पे घोटाले, घोटाले पे घोटाले होते रहे हैं। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, कॉरपोरेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में या प्राइवेट सेक्टर में आप टोटल घोटालों की अगर आप वैल्यूएशन कीजिए तो अपने इंडिया की इकोनॉमी है 3 ट्रिलियन US dollar, और जितने घोटाले हुए हैं सबको मिला दीजिए, जो नोन है अभी तक लिस्टेड है वो है 20 ट्रिलियन US dollar.
जी।
US की इकोनॉमी है 19 ट्रिलियन US dollar. तो आप समझ सकते हैं कि इस देश में घोटाला कितना हुआ है।
जी।
यानी अपने इकोनॉमी से जो अभी तक है 6-7 गुना, यानी 5 ट्रिलियन US dollar की इकोनॉमी जो गवर्नमेंट बनाना चाहती है उससे 4 गुना ज्यादा तो घोटाले हो चुके हैं। अब समझने की बात यह है कि हर साल घोटाले होते हैं और घोटालों के बाद भी इस पे कोई एक्शन क्यों नहीं होता है, इसकी रोकथाम क्यों नहीं है? उसके पीछे दो रीजन है। पहला ये होता है कि कोई भी गवर्नमेंट रही हो प्रिवेंटिव मूड पे काम ही नहीं करती है, वो हमेशा करेक्टिव मूड पे काम करती है। प्रिवेंटिव मूड का मतलब यह है कि नियम कानून ऐसे बनाया जाए, सरकारी सिस्टम ऐसा चुस्त दुरुस्त हो कि घटना होने के पहले ही उसकी भनक लग जाए और उसको रोका जाए। ये होता ही नहीं है।
जी।
घटना हो जाने के बाद FIR लिखी जाएगी, फिर कितने का घोटाला हुआ, फिर धरपकड़ होगा, धरपकड़ होने पे जेल हो जाएगी, लेकिन पैसे की रिकवरी नहीं होती है, नेट लॉस जिसको जो होना था वो हो जाता है। दूसरी कमी इसमें सबसे बड़ी ये है कि हम जैसे लोग, जो पब्लिक है, जो इन्वेस्ट करती है, उनको क्या है कि देखिए, अब आप एक इंश्योरेंस का जब क्लेम खरीदते हैं, टर्म एंड कंडीशन देखिए, कोई आदमी पढ़ ही नहीं पाता है, छोटा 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 छोटा। तो विज्ञापन जो कंपनियां देती हैं किसी भी स्कीम को लेकर के, गवर्नमेंट को इस पे और स्ट्रिक्ट होना चाहिए, उसको मोटे अक्षरों में लिखवाएं और क्लियर कट उसको पढ़ा करके बताएं, ताकि जो बायर है जब तक उसको कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तब तक वो उसमें इन्वेस्ट ना करे। ये रोकना हमें, ये स्टेप्स हमें लेने पड़ेंगे, नहीं तो घोटाले होते रहे हैं। और खास बात यह है, हर साल आप देखेंगे नंबर, मतलब क्वांटिटी तो बढ़ रही है, अगर पिछले साल 5 घोटाले हुए तो अब की बार 7 होंगे, और रुपयों की जो उसमें जितना घोटाला हुआ उसकी भी क्वांटिटी बढ़ रही है। पिछले साल अगर 1 करोड़ का घोटाला हुआ तो अब की बार 2 करोड़ का, क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों ही बढ़ रही है। तो गवर्नमेंट को बहुत ही एक्टिव होकर प्रिवेंटिव एक्शन लेना जरूरी है, अदरवाइज गवर्नमेंट का रेवेन्यू लॉस भी होता है।
जी
घोटाला होने पे एक पैरेलल व्यवस्था जन्म लेती है और उसके साथ साथ लोगों की जेब भी कतरी जाती है।
ठीक है। नरेंद्र modi,
पॉलिटिकल नेताओं से,
घुमाते रहिए बात को ऐसे ही।
बीजेपी, कांग्रेस, इस तरह की चीजें नहीं चाहिए।
पार्टियों से कभी सोल्यूशन नहीं निकला है। मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा क्लासिक।
बिल्कुल
यहाँ के घोटालेबाज कुछ नहीं है, यूएसए में जो सबसे बड़े घोटालेबाज और डॉन वगैरह थे, अल कपून वगैरह की हिस्ट्री अगर पढ़नी हो, उसको सजा दिलवा दी थी एक नॉर्मल से टैक्स प्रोफेशनल ने। गवर्नमेंट ने एक टैक्स प्रोफेशनल को हायर किया था बहुत कम सैलरी पे, उसने प्रूव करके कोर्ट में उसको सजा दिला दी थी, जबकि वो बहुत गवर्नमेंट भी उससे पंगा लेने से यूएसए की डरती थी, ये कंडीशन थी उसकी।
जी
सवाल यहाँ पे है कि जो घोटाला करने वाले होते हैं वो विलफुली ये सारे जाल को बुनते हैं, उनके मन में पहले ही होता है।
जी
अब देखिए एज पर कंपनी एक्ट अगर आप देखेंगे है क्या, यहाँ पे कंपनी और डायरेक्टर दोनों को सेपरेट एंटिटी माना जाता है। घोटाला होगा तो कंपनी के ऊपर गाज गिरेगी, डायरेक्टर फ्री रहते हैं, वही डायरेक्टर दूसरी घोटालेबाज कंपनी दूसरे घोटाले के प्लान के साथ आ जाते हैं। अभी यहाँ पे होना यह चाहिए, और गवर्नमेंट ने इसमें जो है एक्शन भी लिया है, नियम चेंज किया है कि ऐसे डायरेक्टर जो कल्पित होंगे, जो घोटालों में फंसे होंगे, इंक्लूडिंग सीए जो फंसे होंगे, उनको आगे बिजनेस नहीं किया जाएगा, उनको आगे कोई भी कार्रवाई करने के लिए उनको रोका जाएगा। एक तो ये होना चाहिए। दूसरी चीज ये, घोटाले इतने इंटरेस्टिंग होते हैं ना, कुछ घोटाले तो जो अखबार में आ जाते हैं, अगर आप गोरे होने की क्रीम बेच रहे हो तो वो भी एक घोटाला है।
जी
घोटाले की डिफिनीशन एज पर लॉ ये है कि आप किसी से कोई कमिट करो और वो डिलीवर ना करो।
जी
देखिए है क्या, ये मार्केटिंग का एक मास्टर गेम होता है। आपको ऐसे सपने दिखाए जाएंगे, ऐसी चीजें बताई जाएंगी कि आप ये इतने पैसे दे दो आपको ये मिल जाएगा।
जी
रिटर्न आने में टाइम लगता है, तब तक वो अपना बोरिया बिस्तर बांध के पूरे इकट्ठे की हुई पैसे की गठरी बांध के फरार हो जाते हैं। कंपनी डिसॉल्व हो जाती है, कंपनी के ऊपर केस चलता है, वही डायरेक्टर दूसरी कंपनी खोल के फिर नया घोटाला शुरू कर देता है।
जी
तो लॉ को चेंज करने की जरूरत है। ऐसे कल्प्रिट डायरेक्टर प्रोफेशनल्स एक बार जो जिनके ऊपर ऐसे केस चले उनको बिजनेस की दुनिया से अलग रखा जाए, उनको बिजनेस की कोई भी प्रैक्टिस करने की, कंपनी खोलने की उनको इजाजत ना हो। पहली चीज ये स्ट्रिक्टली होना चाहिए। दूसरी चीज ये होना चाहिए, मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि एक छोटा सा टैक्स प्रोफेशनल उसने इतने बड़े डॉन को जेल के अंदर यूएसए में पहुंचा दिया।
जी
सरकारी सिस्टम का जो है, जब इनको कोई घोटाला मिलता है ना, सरकारी सिस्टम में जो भी है मंत्री से लेकर संतरी तक, वो उनके लिए इनकम की अपॉर्चुनिटी हो जाती है।
जी
वो मांडोली करने लगते हैं, वो मोल भाव करने लगते हैं, भाई इतना तूने कमाया इतना मुझे दे, फाइल चल रही है चल रही है, फाइल कभी ओपन ही नहीं होगी, केस चल रही है चल रही है, केस कभी। इसका एक क्लासिक एग्जाम्पल आप देखिए, इसको पार्टी से मत जोड़िएगा। भोपाल गैस कांड हुआ था, उसका एमडी एंडरसन कितने आसानी से भाग गया, हम लोगों को परवाह ही नहीं है, हजारों लोग मर गए।
बिल्कुल।
ऐसी गलतियां सरकार और उसके जो मुलाजिम है जब अपने दायित्व से हट जाते हैं तो छोटी छोटी या तो हिस्सेदारी ले लेते हैं
एंडरसन का वकील कौन था यह भी भी याद होगा एंडरसन का वकील कौन था ये भी याद होगा आपको।
नहीं, अब वो कोई भी हो, मैंने एक एग्जांपल दिया, इसको राजनीतिक पार्टी
नहीं,
लेकिन
पे मत लेकर के जाइए।
कैसे अपने आप जुड़ जाता है सर, अपने आप जुड़ जाता है।
मिश्रा साहब, एक मिनट मिश्रा साहब, मैं आपको जरा रोकूंगा।
एक सवाल बहुत महत्वपूर्ण
मैं आपको क्लासिक एग्जांपल
आप क्या कर रहे हैं,
है दरअसल, ये सवाल
देता हूं पंकज,
धंधी बजा रहे हैं।
विनोद सिंह से होना चाहिए था।
INX media का जो केस हुआ
ये इस तरह कैसे
नहीं नहीं
था उसमें
चर्चा हो पाएगी बताइए,
नहीं, संदीप जी
जानबूझ के गवर्नमेंट ने नियमों में ढील दे दी ताकि घोटाला हो।
ये कैसे चर्चा हो पाएगी?
जी,
इनसे पूछिए
मैं बता रहा हूं अभी,
चलिए ठीक है,
INX media में
मैं बता रहा हूं, नहीं रुकिए एक
अरे
कैसे नियमों को बदला
मिनट,
भाई, तो
चलिए चलिए,
गया।
आपने जेल क्यों नहीं भेजा
संदीप
अरे एक मिनट रुकिए ना,
उनको?
नहीं बोल रहे, एक मिनट, एक
सर
आपने जेल क्यों नहीं भेजा?
मिनट, एक
वो जेल इसलिए नहीं भेज रहे मैं
सरकार किसकी चल रही है?
अरे सर, जेल
आपको बता रहा हूं क्यों नहीं जेल
आप उनके
भेजने का काम लाचार है,
भेज रहे हैं।
साथ हैं,
ये लाचार है,
सरकार का काम कार्रवाई करना होता है।
आप जेल
सवाल
आप
भेजेंगे उनको?
INX मीडिया में अभी कुछ हुआ था कि नहीं हुआ था?
पूछिए उनसे कोर्ट से, पूछिए कोर्ट ने क्यों जेल नहीं
ये लाचार
संदीप जी एक मिनट
भेजा?
मजबूर
मैं
रुकिएगा,
सरकार किसी को जेल नहीं भेजती है।
ये बोल रहा हूं कि सरकारें
सरकार ने
आप जनता के
कैसे केस को
FIR दर्ज की,
पैसे को
इजी कर देती है, कैसे
कोर्ट के पास केस लेके गई है, कोर्ट
बर्बाद होने
एक
डिसाइड
नियमों को
देंगे,
करेगा।
मिनट, एक मिनट, एक
जनता को
इजी कर
मिनट, एक मिनट,
ठगने देंगे?
देती है।
एक मिनट, एक मिनट।
है आर्थिक मामलों की जानकारी के लिए, और उसके प्रति, उसके गवर्नर के प्रति अपमानजनक रवैया इनकी पार्टी ने निपटाया।
घोटाला किया कांग्रेस ने, और ये कांग्रेस का फेलियर था जो ये मनुवादी सरकार बनी, मनुवादी सरकार बनी, जो ये modi जी की सरकार बनी, ये कांग्रेस ने ही तो इनको थाली में परोस करके दिया है सरकार।
ये कोई एक्सपर्ट राय लेंगे नहीं, मनमर्जी से, तानाशाही से आर्थिक सुधार नहीं हो पाएंगे,
जब वो फेल हो गए, कितने घोटाले कांग्रेस ने
अरे
यही हमारी
किए हैं?
कहां
चिंता है।
सबसे ज्यादा घोटाले तो
मनुवाद की बात कर रहे हैं
आज तक
कांग्रेस ने किए हैं।
चौधरी साहब, कहां? जब
अब
आरबीआई का रिजर्व फंड
मनुवाद
इनका नंबर है बीजेपी
इन्होंने
था तब तो
बहन कह रही
वालों का।
घोटाला होता ही नहीं
ये
है कि टांगों में
था,
गरीबों के वोट लेकर के
जाके पैर छू लिया,
इस तरीके से
और घोटाले
आप कह रहे हैं मनुवाद।
सुधार नहीं हो सकता।
वालों की गोद में जाके बैठ गए।
अरे बहन से
अजय शर्मा जी,
आप भी
पूछिए कि क्यों
अजय शर्मा जी,
गोद में घोटाला वालों की
कार्यकर्ताओं के टांगों में
फेल है।
सर,
गोद में बैठे हुए थे।
बैठ के पैर छूने के लिए कह रही है?
लखनऊ में
जीरो
कहाँ
हाथियों
घोटाला होता था।
कानून की
का एक बड़ा पार्क
अरे कौन से
बात कर रहे
बना,
मनुवाद की?
जिस मनुवाद की आप बात कर रहे हैं, सुन लीजिए एक मिनट।
सरकार की सहनशीलता होती है कि वो बोलता नहीं है बीच में। और
जब वेनसांग इंडिया आया था उसका झोला गिर गया था, 6 महीने तक किसी ने उठाया नहीं था।
अरे आज का है, आरबीआई के अधिकारों का हनन कर रहे हैं आप
ओके
मनुवाद में घोटाला नहीं
अपने गलत नीतियों से, अपने फायदे
okay okay
होता था,
के लिए।
okay,
ये आपके बनाए हुए नियम और कानून में घोटाला हो रहा है।
आरबीआई के गवर्नर स्वतंत्र रूप से अपना काम नहीं कर पा रहे, कैसे देश में आर्थिक सुधार आएगा?
AK Mishra ji,
बात घोटाले की हो रही है, आप चढ़ जाएंगे।
ऐतिहासिक आरबीआई के रिजर्व फंड को आपने इस्तेमाल करना किया, आपकी
अरे मनुवाद जैसी ईमानदार व्यवस्था
बीजेपी और कांग्रेस दोनों
आप
आप कब पाएंगे?
महाघोटालेबाज हैं।
एक मिनट रुकिए, चलिए
सबसे
घोटालेबाज अंदर कर
चलिए।
ज्यादा लूट।
दिए।